अमास के इसराइल पर हमला करने के बाद इसराइल ने गाजा पर चड़ाई कर दी थी जिससे आग बबूला हुए यमन के हूती विद्रोहियों ने लाल सागर में ऐसा तांडव मचाया कि इस रूट से होने वाला वैश्विक व्यापार ठप तो पड़ा ही साथ ही हूतियों न ने हूति पर लगाम लगाने के लिए करीब दस देशों के साथ मिलकर ऑपरेशन प्रॉस्परिकी गार्जिन शुरू किया लेकिन थोड़े वक्त में ही उसकी भी हवा निकल गई और उसके बाद अमेरिका और ब्रिटेन ने साथ मिलकर कई बार हूति के हथियार डीपो पर ह हमला करके उसे कमजोर करने की कोशिश की लेकिन उससे हूति और भी ज्यादा आक्रामक होकर लाल सागर से आगे हिंद महा सागर समेत अरब सागर तक अपनी लंबी दूरी की मिसाइलों से हमला करने लगा उसके इन हमलों से लाल सागर से गुजरने वाले व्यावसाइक जहा हूती के पाँच अंडरग्राउंड हतियार डीपो पर एक बहुत बड़ी एर स्ट्राइक की अमेरिका ने ये हमला अपने B2 स्टेल्थ बॉम्बर से किया अमेरिका ने ये हमला ब्रिटेन के साथ मिलकर किया था हूती पर नकेल कसने के लिए बाइडन को अपना सबसे ताकतवर हतियार उतारना पड़ा लेकिन ऐसा लगता है कि अमेरिका की ये कोशिश भी बेकार हो गई है क्योंकि हूती ने शुकरवार यानी 18 अक्टूबर 2024 को अरब सागर से गोजर रहे मेगालो पोलिस जहाज पर ड्रोन अटेक किया है हूती ने दावा किया कि उसका ये हमला सक्सेस्फुल रहा है हूती के सैने प्रवक्ता ब्रिगेडियर जनरल याया सारी ने इस हमले की पुष्टी करते हुए कहा कि इस जहाज को कब्जे वाले फिलिस्तीन के बंदरगाहों में प्रवेश पर लगे हूती के प्रतिबंद का उल्लंगहन करने के लिए निशाना बनाया गया अन्फदति अल्गूआति अल्मसलحति यमनीयत बियावनि लाह तावाला अमलियत इस्तेदाफ लिसफीनत मेग अबुलस फिल बहर लारबी वधलिक बदादि मिन ताईराति लमसयरा वगद हक्गत अल्मलियत अहदाफ़ा बनजाह बफदल लाग वनुफदति अल्मलियत मिन गिबल सिलाह जवी लमसयर फिल गूआति मुसलषति यमनीया LSEG से मिले डेटा के अनुसार माल्टा के जंडे वाला कंटेनर जहाज मेगालो पोलिस अभी ओमान के सलला बंदरगाह की तरव बढ़ रहा है इस जहाज पर हमले के साथ ही हूति के मुखिया अब्दुल मलिकल हूति ने हमास के चीफ याया सिन्वार की मौत पर दुख व्यक्त करते हुए कहा कि यदि इसराइली शत्रू ये मानते हैं कि सिन्वार की शहादत से गाजा में प्रतिरोध मौर्चा ध्वस्थ हो जाएगा या उसके लड़ा के हतोच साहित हो जाएंगे तो वे भ्रम में हैं सैयदल हूती ने आगे कहा कि हमास एक अंदोलन जो अपनी स्थापना के बाद से ही द्रण और समर्पित रहा है अपने संस्थापक और कई प्रमुख निताओं की शहादत के बावजूद डग मगाया नहीं है अब्दुल मलिक अलहूती ने कहा कि हमास कभी भी प्रतिरोध का जंडा नहीं छोड़ेगा युद का मैदान नहीं छोड़ेगा या आत्म समर्पण नहीं करेगा आपको बता दे कि लाल सागर में हूती के हमलों से पूरी दुनिया की शिपिंग इंडस्री चर मरा गई है एक अनुमान के मताबिक इस रूट पर एक साल में करीब एक ट्रिलियन डॉलर का सामान होकर गुजरता है लेकिन 7 अक्टूबर 2023 को हमास के गाजा पर हमले के बाद से ही ये रूट पूरी तरह से ठप पड़ गया है हूती का दावा है कि उसने गाजा युद शुरू होने के बाद से अभी तक 100 से ज्यादा मालवाख जहाजों पर मिसाइल और ड्रोन हमले किये है जबकि एक जहाज अभी भी हूती की कैद में है इसके अलावा हूती के हमलों में दो जहाज लाल सागर में समा चुके है